नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। Modi जी आजकल कांग्रेस के घोषणा पत्र को लेकर बड़े अग्रेसिव हैं। मंगलसूत्र की बात हो रही है, कहीं प्रॉपर्टी टैक्स की बात हो रही है, Rahul Gandhi के बयानों की बात हो रही है। अभी अभी सिद्धारमैया जो कर्नाटक के CM हैं, उन्होंने मुसलमानों को ओबीसी कैटेगरी में डालकर 30 परसेंट उनको आरक्षण दे भी दिया है, इसकी चर्चा हो रही है। तो लोग अभी ये समझ रहे हैं और चर्चा कर रहे हैं, BJP वाले भी, बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चर्चा देश वाले कर रहे हैं कि आखिरकार ये कांग्रेस को अचानक से क्या सूझा कि चुनाव के दौरान में ये अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं कि हम जो है प्रॉपर्टी टैक्स लगाएंगे, हम अमेरिका की तरह भारत में कानून लाएंगे अगर हमारी सरकार आ गई कि यदि किसी व्यक्ति के पिताजी मर जाते हैं जिनके नाम पे प्रॉपर्टी है तो उसमें से 55 परसेंट प्रॉपर्टी सरकार लेगी, 45 परसेंट प्रॉपर्टी उसके संतान को यानी जो वारिस हैं उनको दी जाएगी। मेरा मकान है, अगर 200 गज में इनके हिसाब से कांग्रेसियों के अगर मेरी मृत्यु हो जाती है तो वो मेरे बेटे को नहीं मिलेगा पूरा पूरा, ये प्रॉपर्टी को जब्त करेंगे और उसका 45 परसेंट हिस्सा मेरे बच्चे को देंगे, मेरा बेटा हो या बेटी। 55 परसेंट ये इसको कांग्रेसी रखेंगे, यानी सरकार जब्त करेगी और फिर उस पैसे का क्या करेंगे। Rahul Gandhi कहते हैं, कांग्रेसी कहते हैं, इनका घोषणा पत्र कहता है कि इस पैसे को हम गरीब तबके को देंगे, जरूरतमंदों को देंगे। और ये जरूरतमंद कौन है? तो इन कांग्रेसियों के हिसाब से पहला हक इस देश में मुसलमानों का है, ये मनमोहन सिंह ने कहा। उसके बाद राशिद अलवी का बयान है, एएनआई के पत्रकार ने राशिद अलवी को पूछा कि ये जो घोषणा पत्र पे बात चल रही है इस पर आपका क्या कहना है। उन्होंने खुलकर कहा इसमें क्या गलत है अगर मनमोहन सिंह ने कहा। वो कह रहे हैं कि Rahul Gandhi का बयान भी अपनी जगह ठीक है, अगर वो ये कह रहे हैं कि हम प्रॉपर्टियां इनका सर्वे करेंगे और जो अमीर हैं जिनके पास ज्यादा प्रॉपर्टी है वो प्रॉपर्टी उनसे सरकार लेगी और जो जरूरतमंद हैं उनमें हम वितरित करेंगे। तो राशिद अलवी कह रहे हैं, एएनआई पर देख सकते हैं आप, मेरे पास बयान है वो, मैंने अपनी एक्स पर पोस्ट किया है, आप जाकर देख सकते हैं। और राशिद अलवी कह रहे हैं कि ये इस देश की हकीकत है कि इस देश में अल्पसंख्यक, वो शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं, अल्पसंख्यक समुदाय यहां बहुत ही पिछड़ा हुआ है और उसको इस तरह की जरूरत है। यानी पूरा तय हो गया कांग्रेस के द्वारा कि वो इस मुस्लिम Politics के जरिए सत्ता में जाने का विचार कर रही है। असल में मैं आपको बताता हूं, कांग्रेस का ये जो, जिसको BJP वाले और बाकी लोग ये कह रहे हैं कि ये कांग्रेस का आत्मघाती कदम होगा और जी देखो Rahul Gandhi ने ऐसे टाइम पे बात बोल दी, सैम पित्रोदा ने तो पूरी कांग्रेस डुबो दी। मैं आपको बताता हूं उनका दिमाग क्या है। असल में कांग्रेस ने एक रेसिपी बनाई है, ये रेसिपी है मारवाड़ी थाली। मैं एक बार गुजरात गया था, बहुत साल हो गए अपने परिवार के साथ, तो वहाँ एक बहुत फेमस रेस्टोरेंट है, मैं उसका नाम भूल गया, मेरी बहन वहाँ रहती थी, तो उसने मुझे कहा कि भैया तुम यहाँ आए हो तो वहाँ ज़रूर भोजन करने जाना, बहुत स्वादिष्ट भोजन मिलता है। जनरली हमारी आदत है कि हम घर में भोजन करते हैं या कहीं यहाँ गाज़ियाबाद और चंडीगढ़ हाईवे पे बहुत सारे रेस्टोरेंट हैं, खाना खाएंगे तो एक सब्जी, दो सब्जी, चावल, दाल, सलाद ये होगा। लेकिन मैं देख के हैप मान गया कि वो जो मारवाड़ी थाली की बात हो रही थी, वो जो थाली थी उसके अंदर पंद्रह कटोरियां थी, मतलब इतनी बड़ी थाल, थाली नहीं थाल, और उसमें लाइन से कटोरियां थी इतनी सारी। हमने कहा भाई इसे कौन खाएगा? बोले आप खा जाएंगे आराम से, बहुत लोग खा रहे हैं। तो उसमें क्या है, उसमें वो पंद्रह तरह की सब्जी, चटनी और उसमें मीठा भी था और कितने सारे आइटम थे। हमने कहा यार ये क्या है, छोटा थोड़ा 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 और पेट इतना भर जाएगा उसको देख करके, थोड़ा थोड़ा दो दो चम्मच सामान होगा उसमें। यही कांग्रेस का विचार है कि उसने एक रेसिपी तैयार की है कि मेन कोर्स तो रहेगा मुस्लिम वोट, जो इस देश में तीस परसेंट है, उसके समझ में आ गया, फोकस वहां रखो। और ये चल रहा है उसका पैंसठ से, BJP को इसको समझना है। कांग्रेस का एक रेसिपी तैयार की है, मेन कोर्स है मुस्लिम, तो टारगेट करना है मुसलमानों को ताकि मुस्लिम की पूरी टोटल वोट तीस परसेंट वो आकर्षित कर सकें। तो ऐसा मुद्दा छोड़ो, ऐसी बातें बोलो ताकि मुस्लिम कम्युनिटी ये समझे कि कांग्रेस से बड़ा उनका हितैषी कोई नहीं है। पूरी मुस्लिम कम्युनिटी ये तय कर दे कि भाई कांग्रेस को वोट देना है, ये ही BJP को टक्कर दे सकती है और इसीलिए वो तीस परसेंट पर फोकस कर रहा है। अब आप कहेंगे तीस पे तो सरकार नहीं बन, बाकी पैंतालीस पहुंचने के लिए जो पंद्रह प्रतिशत और चाहिए उसके लिए उन्होंने दिमाग लगाया है वही मारवाड़ी थाली का, थोड़ा सा ओबीसी में से ले लो। तो इसलिए Rahul Gandhi के बयानों को याद करिए, पिछले काफी दिनों से ओबीसी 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 चिल्ला रहे हैं। इस देश में कितने ओबीसी हैं, इस देश में उद्योगपति कितने ओबीसी हैं, बैंकों में कितने ओबीसी हैं, हम आएंगे तो सर्वे करेंगे, जिसकी जितनी आबादी उसकी उतनी हिस्सेदारी। तो वो याद दिलाते हैं ओबीसी के लिए कोई काम नहीं कर रहा है, जबकि Modi जी देश के प्रधानमंत्री ओबीसी कम्युनिटी से हैं। लेकिन इनको लगता है, और देश की बहुत सारी जनता ऐसी है जिसको समझ नहीं आता, उनको लगेगा Rahul Gandhi ओबीसी की बात कर रहा है, तो उनको लगता है अगर इसमें से हमको बीस परसेंट भी ओबीसी ने वोट कर दिया इसी झूठ बोलने में, मुगालते में, ये आग यहां से आ गया थोड़ा सा। फिर वो थोड़ा सा दलित की बात करते हैं, चंद्रशेखर रावण को खड़ा कर दिया और उसको कहा कि देश के जो युवा हैं, दलित युवा, इनको भारतीय जनता पार्टी से अलग करना है। तो छोटे से भी एक ये युवा अलग आ गए, और ये मैं बहुत बड़ी बात आपको बता रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी वाले इस बात पे गौर करें कि उनसे दलित युवा बहुत बड़ी संख्या में कट चुके हैं। ये हकीकत मैं बता रहा हूं, मेरा खुद का सर्वे है, लोगों से बात की है मैंने। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में Delhi में मैंने देखा है, सुना है, बात की है, चंद्रशेखर रावण अंदर अंदर काम कर रहा है और उसकी एक सोशल मीडिया टीम है, उसको विदेशों से पैसा आ रहा है, मेरे पास जानकारी है, पता नहीं एजेंसियों के पास क्यों नहीं है, और वो जो है इस काम को करने में लगा है। उसका लक्ष्य ही यही है कि आपको जो युवा है, BJP की जो ताकत है, BJP 60% युवाओं की Modi जी बात करते हैं, लेकिन उसमें से बड़ी संख्या दलितों की है, और दलितों को जो कम पढ़े लिखे हैं, देश में बेरोजगारी बेरोजगारी ये आप सुनते हैं, ये इसीलिए उठाया जा रहा है कि बहुत सारे लोगों को तो समझ में नहीं आता कि लघु उद्योग क्या होता है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं चलता यूनिकॉर्न क्या होता है। Modi जी हर भाषण में कहते हैं इतने यूनिकॉर्न खड़े हुए, अब यूनिकॉर्न आपने बोल दिया, गूगल होने के बावजूद भी कौन गूगल करता है भैया, उसकी डेफिनेशन जरा हिंदी में बता दो, यूनिकॉर्न क्या होता है, लघु उद्योग क्या होते हैं थोड़ा सा बताइए, एमएसएमई सेक्टर क्या होता है, मैंने भी बोल दिया एमएसएमई, किसी को समझ में ही नहीं आएगा गांव में तो एमएसएमई है क्या। और इसके कारण युवा भ्रम की स्थिति में है, बहुत सारे युवाओं को लग रहा है कि वाकई में बेरोजगारी बहुत है, क्योंकि इन लोगों ने दिमाग में बिठाया है। तो दलित युवा BJP से अलग कर दिया और वो किधर जाएगा, कम से कम BJP में नहीं जाएगा, तो वो किधर आता है, congress में। तो इनको समझ में आ गया उस रेसिपी में, मेन कोर्स में मुस्लिम, थोड़े से ओबीसी, थोड़े से दलित, थोड़े से सिख, फिर थोड़े से इसमें उन्होंने क्रिश्चियन, और थोड़े से क्यों है क्रिश्चियन, ऐसा तो नहीं है BJP को वोट करता है, कतई नहीं करता है। तो वो जो 2% है वो congress को, 2% सिख कम्युनिटी है, उसमें से 2 में से 1% भी आया वो congress को। और इसी तरह बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो, बहुत सारी ऐसी कम्युनिटी है, जैसे अभी आपने सुना उत्तर प्रदेश में राजपूत BJP से नाराज हैं, इस तरह के आंदोलन खड़े कर दिए। तो कुछ तो आएंगे, अगर उसमें से 0.001% भी आए तो BJP के घटे और इधर हुए प्लस। ये जो congress की मानसिकता है इसको लेकर वो चल रही है। और आपको बता दूं कि अभी केवल एक फेज का चुनाव हुआ है, अभी 6 फेज बाकी हैं। हालांकि Modi जी का क्रेज ये बढ़कर बोल रहा है, Modi जी का काम, और उसके कारण मेरा भी आकलन यह है अभी तक कि आएंगे तो Modi जी ही। लेकिन चिंता की बात है, चिंता करनी चाहिए। और इसीलिए यह बड़ी चिंता की बात हो जाती है कि जब congress ये कहे कि हमारी सरकार यदि आई तो हम ये संपत्ति पर कर लगाएंगे, 55% जो है वो हम पब्लिक में बांट देंगे, यानी घुसपैठियों को बांट देंगे, रोहिंग्याओं को बांट देंगे। क्योंकि मैं देखता हूं कि मेरे गांव में भी गरीब से गरीब आदमी के पास भी अपना मकान है, जमीन नहीं है लेकिन मकान अपना है। सरकारों ने एलएमसी की जमीन में उनको मकान जमीन दी, थोड़ी बहुत खेती करते हैं, अपनी एक झोपड़ी यानी पक्का घर है।
लेकिन इस देश में जो पांच करोड़ बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं वो तो घुसपैठिए हैं, खाली हाथ आए हैं बॉर्डर पार करके, उनके पास मकान नहीं है, रोहिंग्याओं के पास मकान नहीं है, और वो मकान अभी ले भी नहीं रहे हैं, मिलेगा भी नहीं क्योंकि विदेशी हैं, अवैध आए हैं। ये जो congress है ये उनके दिमाग में डाल रही है कि चिंता मत करो, पांच करोड़ बांग्लादेशी घुसपैठिए और उनकी बढ़ती हुई आबादी, चिंता मत करो, हम इस देश के जो लोग हैं रह रहे हैं उनसे लेके आपको देंगे। और मैं ये बता रहा हूं कि जो लोग कह रहे हैं कि ये खाली बातें हैं, ये ऐसा नहीं कर सकते, तो आप समझ लीजिए ये जो है किस तरह की बात है कि नेहरू जी ने उन्नीस सौ चौवन में वक्फ बोर्ड एक्ट बना दिया था और बारह लाख एकड़ भारत की भूमि जिस पर अधिकार केवल उन लोगों का था जो उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत में रह गए, ये वक्फ बोर्ड की भूमि बनाकर केवल अल्पसंख्यकों की वोट लेने के नाम पर एक विशेष समुदाय को दे दी, जबकि इस देश में अल्पसंख्यक सिख भी है, जैन भी है, बौद्ध भी है, उनको नहीं देंगे, पारसी भी हैं। और यही congress का फॉर्मूला है और इसी फॉर्मूले पर उसको लगता है कि थोड़ी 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 सभी जाति कम्युनिटी को जोड़कर वो वोट ले सकता है, और इसलिए उसका मेन फोकस दलित, ओबीसी और मुस्लिम कम्युनिटी पर है। और इसमें भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को मैं ये भी देख रहा हूं, वो बहुत ओवर कॉन्फिडेंस में है। उनको लगता है कि हम तो जीत ही रहे हैं, Modi जी हैं ही मेहनत करने को। मैं भारतीय जनता पार्टी के सब कार्यकर्ताओं को, क्योंकि मैं BJP में तो नहीं हूं, लेकिन मैं कहना चाहता हूं, बड़ी शर्म की बात है कि जो हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं ना Modi जी के और Yogi जी के भरोसे, उनको देखना चाहिए कि एक साठ साल से अधिक का व्यक्ति Modi जी दिन रात एक किए हुए हैं, एक एक दिन में छह छह रैलियां कर रहे हैं। Yogi आदित्यनाथ एक Yogi होते हुए अपना मठ, अपनी पूजा, अपनी भक्ति छोड़कर देश के लिए, हम हिंदुओं के लिए दिन रात एक किए हुए हैं, और हम बड़े आराम से उन दोनों नेताओं का हाथ रखते हैं, आ, आएंगे तो Modi जी, फिर काहे जाना। मैं अपने क्षेत्र की बात बता रहा हूं, गाजियाबाद में साहिबाबाद क्षेत्र है, वहां प्रचार प्रसार लोगों को यह भी नहीं पता है कि चुनाव होने वाला है, वोट है। मेरे अड़ोस पड़ोस में मैंने बात की, भाई परसों वोट पड़ेगा, बोले हैं इलेक्शन है, अच्छा हम तो सोच रहे थे अभी पता नहीं, तारीख तो पता नहीं, कोई अनाउंस हुआ नहीं, कहीं कोई झंडा नहीं, कोई बैनर नहीं, कोई पोस्टर नहीं, कोई सभा नहीं। हालात ये हैं और इसी हालात को देखते हुए मुझे डर है कि कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में Modi जी और Yogi जी और Amit Shah की जो मेहनत है, इसको हम हिंदू लोग, इस देश के राष्ट्रभक्त लोग, सनातनी लोग बेकार ना कर दें। और इसीलिए आप सबसे मेरा इस वीडियो के माध्यम से एक आग्रह है, और वो हाथ जोड़कर है, कृपया पूरे परिवार के साथ वोट डालने जरूर जाएं। कहां वोट दें ये आपकी इच्छा है, लेकिन वोट डालने जरूर जाएं। और जब जाएं तो congress के घोषणा पत्र पर एक बार नजर डाल लें और दिल पर हाथ रख के अपने से पूछना कि अगर ये congress आ गई तो आपकी प्रॉपर्टी, आपकी संपत्ति, और जैसा Rahul Gandhi कह रहा है कि हम एक्सरे करेंगे, यानी आपकी अलमारी में रखा हुआ कैश और गहनों को भी वो चेक करवा देंगे एजेंसियों से और उसमें 45% घुसपैठियों को दे देंगे। ये इनके विचार हैं और ऐसा कांग्रेस करती आई है। जैसा मैंने कहा कि कर्नाटक में इन्होंने आरक्षण दे भी दिया है, 30% मुस्लिम कम्युनिटी को आरक्षण ओबीसी कैटेगरी का दे दिया, ओबीसी का हक मारकर। तो इसलिए सतर्क रहिए, सजग रहिए। और Modi जी और Amit Shah, खाली उन्हीं का ये देश नहीं है, आपका और हमारा भी है। और इसलिए अपने बच्चों के भविष्य के लिए, अपने देश की तरक्की के लिए उसको चुनिए जो देश की तरक्की पिछले 10 साल से कर रहा है। मैं बात कर रहा हूं Modi जी की। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वंदे मातरम।